हमारे चैनल पर अब तक हमने बात की जैसन स्टेथम और इकोवेज जैसे काफी मेजर एक्शन सुपर स्टार्स की टॉप टैन मुवीज की और आज की इस वीडियो में भी हम बात करने जा रहे हैं हॉलिवुड के एक ऐसे ही अक्टर की जो आज कल हर मुई में हमें और आपको देखने मिल जाते हैं इन्होंने सिर्फ हॉलिवुड में ही नहीं बलकि WWE के अपने केरियर में भी काफी धूम मचा रखी थी और साथ ही ये वर्ल्ड के दी मोस्ट एक्सपेंसिव एंड दी मोस्ट रिचेस्ट एक्टर भी है जी हां यहां हम बात कर रहे हैं तब 20 डुएन जॉनसन एक दा रॉक की इन सबी मोविस को आप मुवारे टेलिग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने आपको मिल जाएगा लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलना और बस इसली के साथ चलिए आज का काउंटडाउन शुरू करते हैं इस मोवी को रिलीज किया गया था 2009 में एंड ये एक एडवेंचर फैंटसी थ्रिलर मुवी है जिसा आप बेफिकर होकर अपनी पूरी फैमिली के साथ भी देख सकते हैं मुवी में आपको लीड रोल में देखने मिलते हैं दा रॉक वो भी एक कैब ड्राइवर के अवतार में इस टोरी में आपको ये कैब ड्राइवर दो भाई बहन को जिनके पास कुछ सूपर नच्चरल पार्स होती है गॉर्मेंट और्गनाइजिशन से बचाते दिखेंगे जिसके लिए वो मदद लेते हैं एक UFO एक्सपर्ट की इस मुवी में आपको काफी कॉमेडी भी देखने मिल जाती है और हाँ ये मुवी हिंदी डपिंग के साथ भी अवेलबिल है मुवी रिलीज हुई थी 2007 में और लीड डोल में है डुएन जॉनसन कायरा सैज वे एक मैडिसन पैटिस ये कॉमेडी स्पोर्ट स्ट्रामा फिल्म है जिसे भी आप अपनी फैमिली के साथ बेफिकर होकर देख सकते हैं ये मुवी एक फैमस स्पोर्ट सेलिब्रिटी की स्टोरी दिखाती है जिसकी काफी एश वराम की जिंदगी चल रही होती है आसपास होट एंड सेक्सिलर किया पैसो की कोई कम ही नहीं लेकिन तब ही उसकी जिंदगी में दस्तक देती है एक 8 साल की बच्ची जो उसे अपना फादर बताती है अब रोख कैसे बिना किसी पैरेंटल एक्सपिरियंस के उस बच्ची को समालते हैं या फिर कहना चाहिए वाट साल की बच्ची उन्हें समालती है आपको मुवी देखकर काफी फणी लगने वाली है यह मुवी भी हिंदी डब्ध हो चुकी है जिसे आपको एक बार देखना चाहिए इस मुवी को रिलीस किया गयता है 2005 में और मुवी में लीड डोल में आपको देखने मिलेंगे कार्ल अर्बन, रोजमेंड पाइक और अफकोर्स फिरन के तोर पर डॉयन जॉन्सन यह मुवी इसी नाम पर बेस्ट एक वीडियो गेम की लाव अडप्टेशन है जिसमें आपको एक स्पेशल सॉल्डर्स की टीम कुछ आजीब जॉम्बी टाइप मॉंस्टर्स का सामना करते दिखेंगे वो भी किसी आम जगा नहीं स्पेस में मौजूद है एक स्पेस स्टेशन में एक एक एक्शन होरर साइंस फिक्शन मुवी है जो कि हिस्ट्री की वन ओफ दी बेस्ट गेम अडप्टेशन मुवी भी है और हाँ लखिली इंदी में भी रिलीज हो चुकी है या फिर सिंपली का हूँ जी आई जो टू मुवी रिलीज हुई ती 2013 में और ये 2009 में रिलीज हुई जी आई जो दा राइज ओफ कोबरा का डायरेक्ट सीक्वल है जिसमें आपको डुएन जॉनसन के साथ चैनिंग टैटम और एड्रियाना पैली की लीड रोल में देखने मिलती है और हाँ ये एक एक एक्शन एडवेंजर साइंस फिक्शन थ्रिलर मुवी है जो की जी आई जो नाम की एक कॉमिक बुस्ट की दीज पर अधारित है मुवी की स्टोरी अपने फर्स पार्ट के बाद से ही डायरेक्ट कंटीनियू करती है जहां ये जी आई जो की स्पेशल टीम अपने एनिमी टीम से लड़ती दिखती है पर साथ ही इस बार गौवर्मेंट ने उन पर वांटेट का इनाम भी लगा रहा है मुवी में भरपूर एक्शन थो आपको देखने मिलेगा ही मार्शल अर्ट भी आपको थोड़ा बहुत देखने मिल जाएगा साथ एक शांदार से स्टोरी भी आपको इस मुवी में देखने मिलती है यह मुवी रिलीस की गई थी 2018 में जो कि एक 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 अक्शन थ्रूलर मुवी है और कह सकते हैं कि एक डिजास्टर मुवी भी मुवी की स्टोरी एक 225 मंजिल की उची बिल्डिंग के एरांड रिवाल करती है जिसे आम तोर पर स्काइस्क्रैपर कहा जाता है और इस बिल्डिंग के सेक्योरिटे इंचार्ज के दौर पर डुएन जॉनसन आपको इस मुवी में देखने मिलेंगे एर उनके साथ उनकी फैमिली भी इसी बिल्डिंग में रहती है जब डुएन के वाउन किये जाने के बाद भी उस बिल्डिंग में एक हादसा हो जाता है इस मुवी को रिलीस के अगयता 2016 मेंड येक एक एक्शन कराइम कॉमेडी मूवी है जिसकी स्टार कास में आपको देखने मिलेगी ड्वैन और केविन हाट की जोडी और जिस मुवी में इस दोनों साथ हो वो मुवी हमेशा कमाल की ही होती है मुवी में ड्वैन में एक पुलिस आफिसर का रोल प्लेई किया है और कमाल की बात तो ये है कि अब ये मुवी हिंदी डबड भी हो चुकी है मुवी रिलीस की गई थी 2013 में लीड स्टार कास में आपको देखने मिलते हैं ड्वैन जॉनसन, मार्क वालबर्ग और साथिया अंथनी मैगी भी एक एक्शन कॉमेडी क्राइम ड्रामा मुवी है और हाँ डेफिनेटल एक फैमिली मुवी तो बिलकुल नहीं बलकि इसे 18 प्लस की पैरेंटल गाइडन्स मिल रखी है मुवी इस स्टोरी देखने मिलेगे आपको तीन बॉडी बिंडस की जो एक किड्नेपिंग के चक्कर में फज़ जाते हैं और इस सब में उनकी काफी खराब हालत भी हो जाती है मुवी काफी फ़नी इंसिनेंट से भरी हुई है जिस आप बिलकुल मिल्स नहीं करना चाहेंगे और लग्यली ये मुवी हिंदी डबिंग में भी अवेलिबल है और इसकी हिंदी डबिंग भी काफी हिलेरियस है मुवी रिलीस की गईती 2013 मेंड येक एक्शन थ्रिलर ड्रामा फिल्म है और हाँ डुएन के फिल्मी कैरियर की one of the best और डीप मीनिफुल मुवी भी जिसमें आपको देखने मिलती है एक बाप बेटे की बीच की स्टोरी बेसिकली मुवी में दरॉक ने एक सिंपल फादर का रोल प्ले किया है जो एक आमसी सिंदगी जी रहा होता है लेकिन जब उसका बेटा किसी ड्रग डील की चक्कर में बंदी बना लिया जाता है तब दरॉक को कुछ ऐसे काम करने पड़ते हैं जिने वो चाकर भी मना नहीं कर सकता वोई में आपको एक बाप की अपने बेटे के लिए कुछ भी कर गुजनने की चाहत देखने मिलेगी और साथ एक खूफ सारा एक्शन भी जी हाँ फास्ट अंद फूरियस की ये चार मूवीज जिन में आपको दरॉक भी एक फेमिली मेंबर और एक इंपोर्टेंट रोल में देखने मिलेंगे ये फिल्म सीरीज कार्स रेस और चोर पुलिस की चेस के राउंड रिवाल करती है जिसके हर पार्ट में आपको डॉमिनिक टॉरेटो अपनी फैमिली के साथ कुछ ना कुछ इंपॉसिबल टास्क करते दिखते हैं ये सबी मुवी ते अपनी कार्स के एक्शन सीक्वेंसे के लिए काफी ज्यादा पॉपलर है और मुझे नहीं लगता ही सब आपको बताने की कोई जरूरत है इन सब के साथ डॉएन जॉनस और जैसन सेतम के साथ भी सीरीज के अपनी खुद की स्पिन आफ मुवी में भी फीचर हो चुके हैं जिसका नाम है हॉपसेंड शो जिसे भी आपको जरूर चेक आउट करना चाहिए जी हाँ 2017 से स्टार्ट हुई जुमान जी की ये रिबूट फिल्म सिरीज जो की क्लासिक जुमान जी मुवी की तरह ये गेम पर अधारित है जो करेक्टर्स को अपने साथ अपनी फैंटेसी दुनिया में खीच ले जाती है मुवी की स्टार कास भी उतनी ही कमाल की है जितनी एंटर्टेनिंग ये मुवीज हैं जिनमें आपको डुएन जॉनसन के साथ कैविन हाट, जैक बलैक, कैरन गिलन लीड रोल्स में देखने मिलती है मुवी की स्टोरी की बात करूँ तो इसमें कुछ चार दोस्तों को अपने बेस्मेंट में एक गेम मिलता है जिसे खेलते हैं हुए वो सब उस गेम के अंदर घुज जाते हैं तो चलिए दोस्तों ये थी हमारी आज की टॉप 10 लिस्ट आइनो अभी ये लिस्ट काफी अधूरी है क्योंकि दरॉप काफी बहतरी इन मुवीज हॉलिवुड को दे चुके हैं जिनके बारे में हम आगे और भी बार्ट्स बना कर बात करेंगे फिलहर आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएं वीडियो पसंदाई होते से लाइकन अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पर प्रेस करके हमारी नोटिफिकेशन भी आउन जरूर कर ले बाकि मिलते हैं जल्दी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक केर ओवर एन आउट